जिस समय अर्जुन और कड़ में महराज युद्ध हुआ थी और कड़ जिस समय लगभगभग मृत्यु के नजीत था ओस समय भगवान कृष्ण ने एक बात कही थी कि अर्जुन जुन कड़ बहुत बढ़ा दानी है और अगर आपको विश्वास ना हो तो हम अभी आपके समक्षिस्वात का प्रमार देते हैं चलिए कड़ के पास दान मांगते हैं माराज भगवान कृष्ण ने अपना वेश मतला भगवान कनिया जिस समय कड़ के पास में गए हैं और ये कहा है कड़ से कि कड़ हमें कुछ दान चाहिए तब कड़ ने ये कहा है कि मुनिवर आप अंतिम समय में दान मागने के लिए आए हैं अब मेरा शरीर काम नहीं कर रहा है अब मेरा शरीर काम नहीं कर रहा है आप तब दान लेने के लिए आए हैं तो कनिया बोले अगर आप चाहें तो हम चले जाएंगे कहा नहीं, कड़ने इन बात है सोने का दान दूगा मुनिराज मरते मरते मेरे हाथ ना ठके है अभीदान करते करते मेरे हाथ ना ठके है अभीदान करते सोने का दान दूगा मुनिराज मरते मरते मेरे हाथ ना ठके है अभीदान करते मेरे हाथ ना ठके है मेरे हाथ ना ठके है मेहनों में गरी जो होते जो आते जो आते मेहनों में क्या मांगते क्या तुम मुझे गोजे मादे कड़ कहा है दुगवाद अगर आप महलों में होते तो आप जो जो पहते में देने के लिए तयार का कड़ कड़ का फिर भी मैं दानि दूगा मुझे राज मरी पे मरी पे मेरे हाथ ना खके है अभिदा का हाथ ना खके है अभिदा कर दो कर दो अगर आप हमें पत्थर का टुपड़ा देगें तो मेरे दाद में जो सोना लगा हुआ है आज जैसे ही दिया है तो कृष्र बोले कि जूठा दान में रहे हों हमें ऐसा दान नहीं चाहिए है तब कर ने क्या किया है मुनिराज यो उचारा ये उठा दानत भारा जित्या में भगवान कृष्ण ने कहा दान नहीं चाहिए धर्री में वाड मारा निकली है जल्यकी धारा वो धर्री में आरमा निकली है जल्यकी धारा भोक करके ताट तूँगा मुनिराज मरे मरे मेरे आतना हथे है अजना निकली संदे मेरे आतना हथे है अजना नकली संदे सब्सक्राव करके ताट तूदंते तूदंत तूदंत निकली संदे मेरे आतना हथे है अजना निकली धारा करें